पिछले वीडियो में हमने How to be a Nanoscientist Nanotechnology इस विशे में चर्चा की थी आपने हमारे वीडियो को लाइक किया, सब्सक्राइब किया और कमेंट्स किया इसके लिए आप सभी का हम शुक्रियादा करते हैं चलिए आज के करियर नामा में हम देखते हैं नए विशे के बारे में, आज का विशे हैं सेरेमिक इंजिनियरिंग, How to be a सेरेमिक इंजिनियर क्रिश्टिलील सरचना वाले प्राकुरोतिक और सिंतेटिक माटिरियल के लिए सेरेमिक या शब्द का उप्योग होता है यहा वतपाद धातों और गैर धातो वाले पदातों से मिलकर बनते हैं कुश्म प्रतिरोदिक शमता होने के कारण, इनका इस्तमाल घरेलो सामान बनाने के लिए होता है इसे के साथ साथ पेस क्राप तक के इंडस्ट्रील हीरिया में इसका इस्तमाल होता है Ceramic industry के अंतरगत चीनी मिट्टी के बरतन बनाने वाले छोटे कारीगरों से लेकर सेमी कंटरक्टर बनाने वाले मल्टिनेशनल कंपनियां तके involved हैं इसमें Ceramic Engineering की बहुत requirement इंटरनेशनल वार्केट में होती है तो आएए देखते हैं कि Ceramic Engineering क्या है Ceramic Engineering Material Engineering की ही एक ब्रैंच है जिसके अंतरगत Ceramic Material की manufacturing, designing, गुनों और इसके उपयोगों का अध्यान किया जाता है इसमें इन और्गनिक या गैरधातु पदार्तों से विबिनन प्रक्रियायों का उपयोग कर वईवस्तु ये तियार की जाती है इसमें विबिनन प्दार्तों की संरचना का ध्यान भी किया जाता है इसमें प्रवेश लेने के लिए आपको क्या करना होगा चली देखते हैं दोस्तों आपको 50 फिसदी अंकों के साथ Physics, Chemistry, Math से 12 वी की परिक्षा पास करने होगी Ceramic Engineering के BE या BTEC कोर्स में तभी आप प्रवेश ले सकते हैं BE या BTEC कोर्स में प्रवेश GEE में के स्कोर के आदार पर ही मिलता है IIT संस्तान में प्रवेश के लिए GEE Advanced का स्कोर जरूरी होता है Mechanical, Electrical, Civil, Mechanical या अन्य समन्दित स्ट्रीम से BE, BTEC करने वाले चात्र इसके Master Degree कोर्स में प्रवेश के योग योग योगते हैं M.Tech कोर्स में प्रवेश GEE के स्कोर के आदार पर ही मिलता है इस एक्जाम को आपको स्कोर करना ही होगा चलिए दिखते हैं कि Ceramic Engineering करने के बाद आपको Job Opportunity कहां पे मिलती है दोस्तों Ceramic Engineering का मुख्य काम या Ceramic Engineer का मुख्य काम Ceramic Material का उप्योग कर नए उत्पाद करना है या नए उत्पाद Products बनाना है ये Professional Research, Designing, Production, Testing आदी में जॉब कर सकते हैं इनके लिए विबिननस सेक्टर में बतार Ceramic Technologist, Production Worker, Interior Designer, Construction Manager इन पूस्ट पर आप खुद को साबित कर सकते हो दोस्तों जॉब पाने के लिए आपको इस क्षेतर में कुछ Skills होना बहुत नेसेसरी है जो Basic Skills वो Required में करते हैं इसमोट Technical Skills होना बहुत जरूरी है Analytical Skills, Creativity आप में होना जरूरी है Problem Solving Skills किसी भी Problem को सरल ढंग से दिवर गती से स्वाल करने के आप में क्षमता होनी चाहिए आपकी Communication Skills अच्छी होनी चाहिए यह अगर क्षमता आपके पास है तो आप इस क्षेतर में अपने Long Career Life के बारे में सोच सकते हैं आपकी देखते हैं इस को करने के बाद अगर आप चौप पर लगते हैं तो आपको salary package क्या प्राप्त होता है इसमें शुरूरात में graduate को 20-25,000 रुपे प्रती महा salary मिलने की संभाव ना होती है हाला कि संस्तान और शेतर के अनुसार यह भिन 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 ना हो सकती है इसमें आपके और का लागून या quality भी आपके salary package को बढ़ा सकती है कुछ वर्षों के अनुबर के बाद आपको सालाना package 4-5 लाग रुपे तक के रापत हो सकता है ceramic engineering के लिए इंडिया में colleges हैं जो reputed हैं जहाँ आप यहाँ आप admission ले सकते हैं जैसे iitphu इसके website iitphu.ac.in दूसरी इनिविशिटी है National Institute of Technology राउर केला इसके website www.nitrkl.ac.in तीसरी इनिविशिटी है Rajasthan Technical University कोटा इसके website www.rtu.ac.in चौता department है Government College of Engineering and Ceramic Technology गुलकता में इसके website www.gcect.ac.in इन college में आप ceramic engineering के डिगरी प्राप्त कर या जब सेरेमिक इंजिनियर करके आपका करियर बना सकते हैं दोस्तों हमने आपको इस क्षेत्र के बारे जानकारी प्रदान की आपको अगर यह हमारा प्रयास अच्छा लगा तो हमें लाइक करना ना भूजी सब्सक्राइब अवश्य कीजिए और बेल आइकान पर क्लिक अवश्य कीजिए ताकि अगले आने वाले हमारे जो वीडियो रहेंगे वो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा राप्त हो जाए अगले वीडियो के लिए आपको थोड़ा इंतजार करना होगा तब तक के थान्यवाद